ओम शांति। आज आपका अड़सठवें दिन का वरदान और आज के वरदान में परमात्मा पिता हमें याद दिलाते हैं कि कैसे उनको ऐसे बच्चे पसंद हैं जो कि सच्चे और साफ दिल से, क्योंकि सच्चाई और सफाई सबसे ऊंचा गुण है सत्यता के लिए। तो परमात्मा को हम सत्य कहते हैं, गॉड इज ट्रुथ, क्योंकि वो आकर के हमें सत्य बताते हैं और साफ तरीके से बताते हैं। तभी देखा जाए तो हम परमात्मा को ब्रह्म कुमारीज में सफ़ेद प्रकाश, एक स्टार मानते हैं। वैसे देखा जाए तो आत्मा भी एक स्टार है, सफ़ेद प्रकाश है, लेकिन झूठ, फरेब, गलतियां, विकार और पाप करते करते आत्मा में अंदर कालापन बढ़ गया है और सच्चाई और सफाई की कमी के कारण परमात्मा से लिंक टूट गया है। तो परमात्मा कहते हैं सबसे पहले अपने आप को आत्मा मानो और देह की सारी बातों को भूलो और मुझे भी एक आत्मा प्रकाश मान करके याद करो, तो तुम्हारे अंदर के पाप खत्म होंगे और तुम्हारे अंदर सच्चाई सफाई बढ़ेगी। तो आज देखें परमात्मा किस प्रकार से सच्चाई सफाई हमसे चाहते हैं। तो बाबा कहते हैं सच्चाई सफाई की धारणा द्वारा इसको धारण करना अपने जीवन में, समीपता का अनुभव करने वाले संपूर्ण मूर्त भवा। किससे समीपता? परमात्मा से। तो समीपता के लिए तो सबसे ज़रूरी है सच्चाई सफाई। अगर उनसे हम झूठ कहेंगे तो उनके साथ हमारे संस्कार मिलन नहीं होंगे। संस्कार मिलन ना होना मतलब ना तो आप किसी को अपना साथी बना पाओगे, ना ही आप किसी को अपना कोई संबंधी बना पाओगे जीवन में। तो एक संबंध बनाने के लिए भी सच्चाई और सफाई की बहुत ज़रूरत होती है। तो परमात्मा कहते हैं इसी प्रकार अगर तुम मेरे साथ भी सच्चे और साफ हो, साफ दिल है ना, किसी के प्रति कुछ गलत नहीं सोचना, गलत नहीं रखना, अंदर गांठें नहीं बनाना, और सच्चाई मतलब जो है जैसा है सीधा आगे बोलना। तो जो सच्चे होते हैं, जो जैसा आगे बोलते हैं, उनको लोग पसंद करते हैं। हाँ, बोलने के तरीके अलग होते हैं। अगर आप क्रोध से आकर के, अहंकार से आकर के किसी को अगर आप शिक्षा देते कि आपके अंदर ये चीज़ अच्छी नहीं लगी, तो वो उनको भी अच्छा नहीं लगेगा। लेकिन उसका एक तरीका होता है बोलने का, जो कि हम सीखते हैं ब्रह्मा कुमारी इसमें। मीठा बोलो, आहस्ते बोलो, है ना। और बाबा कहते हैं कि सबसे इम्पोर्टेंट सच्चाई सफाई तो मेरे से तो है, लेकिन आज के दिन पे बाबा कहते हैं सभी धारणाओं में मुख्य धारणा है सच्चाई और सफाई। एक दो के प्रति, किसके प्रति? एक दो के प्रति, परमात्मा के प्रति तो होना ही है गारंटीड। एक दो के प्रति दिल में बिल्कुल सफाई हो, किसी के प्रति ना घृणा हो, ना नफरत हो, ना किसी को नीचे देखना, है ना, ना किसी से झुकाव हो, ना किसी से लगाव हो।
जैसे साफ चीज में सब कुछ स्पष्ट दिखाई देता है, पानी साफ होता है, सब कुछ स्पष्ट दिखाई देता है, है ना। वैसे एक दो की भावना, भाव स्वभाव स्पष्ट दिखाई दे। वैसे एक दो की भावना, क्या फीलिंग्स हैं एक दूसरे के प्रति, भाव स्वभाव नेचर एक दूसरे के प्रति स्पष्ट दिखाई दे। जहां सच्चाई सफाई है वहां समीपता है, है ना। अगर अंदर कुछ और रखा हुआ है लेकिन बाहर से हंस रहे मुस्कुरा रहे हैं और महिमा कर रहे हैं, लेकिन अंदर से ही कुछ और सोच रहे हैं, तो दूसरी आत्मा को महसूस हो जाता है, चाहे आप जितना कोशिश कर लें। जैसे बाप दादा के समीप हो, बाप मतलब परमपिता परमात्मा निराकार, दादा मतलब एडम या ब्रह्मा जिनके तन में आके परमात्मा हमें ये ज्ञान देते हैं। आपस में भी दिल की समीपता हो, स्वभाव की भिन्नता समाप्त हो जाए, है ना। नेचर आपस में एक दूसरे के लेकर कंपटीशन का नेचर है किसी का, किसी का तुलना करने का नेचर है, किसी का घृणा करने का नेचर है, किसी को औरों के अंदर खामियां देखने का नेचर है। ये अगर रखा तो भी समीपता नहीं आ पाएगी। बहुत सच्चाई और सफाई चाहिए अंदर से। इसके अनुसार ही आप परमात्मा के निकट हो पाते हो। जो परमात्मा सबको प्यार करते हैं, जो आत्मा उनका बच्चा सबको उसी नज़र से प्यार कर पाए और घृणा ना करे, नफरत ना करे, तो जाकर के वो परमात्मा के समीप है। तो बाबा कहते हैं इसके लिए मन के भाव और स्वभाव को मिलाना, मन का भाव अलग और नेचर स्वभाव अगर आप अलग दिखा रहे हैं औरों के सामने तो नहीं काम करेगा, उसमें सच्चाई और सफाई नहीं है। तो है मन का भाव और स्वभाव को मिलाना है। जब स्वभाव में फर्क दिखाई ना दे तब कहेंगे संपूर्ण मूर्त। अगर आपके स्वभाव में कोई फर्क ना हो अपने भाव के साथ में, अगर आप सोचते हैं अच्छा उनके बारे में और बाहर से दिखता भी अच्छा हो, आप उनसे व्यवहार भी अच्छा करते हो, तो आप संपूर्ण बन रहे हैं परमात्मा की नज़र में। तो बाबा इस चीज़ को ध्यान दिलाते हैं हमें और हमें कहते हैं इसको चेक करो पूरे दिन और उन आत्माओं को चेक करो जिनके प्रति आपका भाव स्वभाव गलत है, उसको परिवर्तन करो ताकि आप सफलता मूर्त बनो परमात्मा की नज़र में। तो इसी के साथ ओम शांति।